हाई दोस्तों आपका स्वागत था आपके अपने यूट्यूब चैनल महामाय सेलेक्सन में फ्रेंट्स आजने लोग बात करेंगे SBI क्लर्क के एक्जाम एलाइसिस को देखेंगे फ्रेंट आप तारीक है 29 फेर्वरी और 29 फेर्वरी को पहले सिफ में जो भी कोशन आए है जिस तरह के पैटर्न आए हैं उसको भी हम भी हाम से देखेंगे SBI कलर्क प्री के एक्जाम जो हुए है 29 फेर्वरी को 2020 के उसके पैटर्न देखते हैं 29 फेर्व सिफट 1 इक्जाम पैटर्न पॉस देखेंगे तो friends, maths गयर बात करें दोस्तों तो maths में देखें, quadratic equation से 5 question पूछा गया है missing series से आपके 5 question पूछे गया है arithmetic से 10 question पूछा गया है दोस्तों, और simplification से भी 10 question, easy level का इतम simplification आया था, di जो आया था आपका bar graph bench था, di यह 5 question आपके, di से पूछे गया है अगर बात करें, arithmetic में किसकी section से question पूछे गया है, तो mensuration से question आया था friends, square or rectangular को लेके, partnership से simple question पूछे गया थे, एक question probability से भी था mixture allegation से एक question था time and work, profit and loss and compound interest और simple interest से भी question था, तो friends, यह सब sections आपके exams में, यह सब chapter से आपके exams में math के questions पूछे गया है चलिए बात करते है reasoning का, तो reasoning में देखिए, alphabetical series से questions पांच पूछे गया है, circular arrangement से आपके 5 questions पूछे गया है दोस्तो, syllogism से आपके 3 questions आये थे, inequality से भी 3 questions पूछे गया है, monthly based आया था आपका 5 questions आया था, miscellaneous से 3 questions, 2 questions और direction से 3 questions पूछे गया है आपके exam में, देखिए, row based question भी आया था, आपका 1 question आया था row based, तो यह exam pattern था आपके reasoning का, तो overall वैसा ही pattern जैसा आपके हर बार exam में पूछे आते हैं, English का आपके बातकरे, friends, तो इंग्रीज में देखिए, RC से आया था reading comprehension, जो कि story based था story based question आया था, 8-10 question आपके reading comprehension से, फिर आपका filler से आया था, single filler से आया था, आपके 5 question आया था, friends, clause test आया था, 5-6 question, carbon based clause test था, PQRS आया था, re-arrangement के भी 5 question पूछे गया था, friends, और फिर error से 5 question पूछे गया था, तो friends, ये था आपका exam pattern SBI कलड़ के pre-K 29 February, 1st shift का तो दोस्तों, मैं आसा करता हूँ, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हमसे जुए रहने के लिए महा माय सेलेक्सन सब्सक्राइब कीजिए और हमें motivate करने के like button दबाईए कि इस तरह के वीडियो आपके लिए लाता रहा हूँ, thank you